नमस्ते दोस्तों, welcome to the Gyaan electrical. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि जो transformer के conservator tank रहे उसके अंदर Aircell क्यों लगाते हैं, क्योंकि काफ़ी सारे व्यूअर्स का ऐसा क्वेश्चन भी था, तो चलो उस पर एक वीडियो बनाते हैं। तो जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि जो transformer की conservator है उसके अंदर Aircell क्यों होता है, वो जानने से पहले हम जानते हैं कि transformer में conservator क्यों होता है। क्योंकि गाइस जो भी कोई भी transformer हो, ऑयल टाइप का, ऑयल फिल टाइप का कोई भी transformer हो, क्योंकि गाइस दो टाइप के transformer आते हैं, एयर टाइप के भी और ऑयल टाइप के भी। तो गाइस कोई भी ऑयल टाइप का जो transformer है उसमें आप देखोगे चाहे वो छोटा transformer हो, स्मॉल रेटिंग का हो, मीडियम रेटिंग का हो या फिर लार्ज रेटिंग का हो, सब में conservator tank रहते ही है। अब ये conservator tank रहने के पीछे का मेन रीजन क्या है वो बता देता हूँ, काफ़ी लोगों को पता भी होगा, बट जिसको नहीं पता है उसके लिए एक सिंपल लैंग्वेज में बता देता हूँ कि गाइस क्या होता है कि जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि एक ही transformer है। अब ये transformer में क्या होगा गाइस कि ये transformer है वो ऑलवेज इसके ऊपर का जो लोडिंग रहता है वो ऑलवेज चेंज होता रहेगा, चाहे बढ़ेगा या घटेगा वो, क्योंकि डिपेंडिंग ऑन जो लोड जो रहता है, लोड स्विचिंग होता है उस हिसाब से, प्लस जो बाहर की एटमॉस्फेयर टेम्परेचर है उसकी वजह से क्या है इसकी, इसका जो टेम्परेचर है transformer के अंदर का ऑयल का टेम्परेचर जो है वो transformer के लोड की वजह से और एटमॉस्फेयर टेम्परेचर की वजह से क्या है कि वो जो ऑयल है उसका एक्सपांशन होता रहेगा और ऑयल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट भी होता रहेगा। मतलब इस, उसका मतलब क्या है मैं अभी आपको और बता देता हूँ कि जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो कि ये जो है वो transformer conservator tank है उसका एक इंटरनल व्यू मैंने लिया है। तो अब इसमें गाइस क्या होगा कि फॉर एग्जांपल सपोज आप समझिए कि ये जो transformer है उस पर लोड बढ़ा, इसके अंदर लोड बढ़ा और प्लस एज वेल एज ऐसा समझिए कि इसका जो एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर है वो भी बढ़ा, उसकी वजह से जो ऑयल का टेम्परेचर जो है, ऑयल transformer का जो ऑयल है उसका टेम्परेचर भी राइज होगा। अब ये transformer का टेम्परेचर है उसका, transformer का ऑयल है उसका टेम्परेचर राइज होगा, तो गाइस क्या होगा कि इसमें हमें कुछ ऐसा प्रोविजन देना पड़ेगा कि वो ऑयल जो है वो एक्सपांड होता है तो उसको कुछ स्पेस मिले, क्योंकि अगर ये conservator tank नहीं होगा और सिर्फ इतना ही transformer रहेगा और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा और अपने फुल transformer को भर दिया है ऑयल से, टैंक को फुल ऑयल से भर दिया है, और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ने की वजह से, लोड बढ़ने की वजह से transformer का जो ऑयल है वो एक्सपांड होता है और जैसे ही एक्सपांड होता है और उसको जगह नहीं मिलती है तो गाइस क्या होगा कि ये जो transformer का टैंक है वो फट सकता है। तो ऐसी कंडीशन ना आए उसके लिए गाइस क्या करते हैं कि हम conservator tank लगाते हैं और conservator tank में भी गाइस क्या रहेगा कि आधा conservator है वही हम भर के रखेंगे और आधे में क्या करेंगे हम स्पेसिंग प्रोवाइड करेंगे कि एयर स्पेस रहते हैं वो खाली रहेगा, वैक्यूम रहेगा, सिर्फ जो आधा है वही भरा हुआ रहेगा। अब गाइस ऐसा करने की वजह से क्या होगा कि जैसे ही transformer में लोड राइज हुआ तो क्या होगा कि transformer का ऑयल का टेम्परेचर बढ़ा, जैसे ही transformer के ऑयल का टेम्परेचर बढ़ा तो क्या हुआ कि ऑयल जो है वो एक्सपांड हुआ, वो ऑयल एक्सपांड होगा तो क्या होगा इसकी जो एक conservator tank में आपको यहाँ पे स्पेस जो दिया है उससे क्या होगा कि ये transformer का ऑयल जो है थोड़ा बढ़ेगा, एक्सपांड होगा और उसको जगह मिलेगा एक्सपांड होने का और इसका लेवल है कुछ थोड़ा बढ़ जाएगा। तो क्या है इसकी यहाँ पे हमने स्पेस प्रोवाइड किया है तो हमारे पास स्पेस था तो transformer एक्सपांड हो सका, और ये जो एयर जो यहाँ पे थी वो एयर क्या होगा इसकी यहाँ से बाहर निकल के, ब्रीदर में से बाहर निकल के एटमोस्फियर में चली जाएगी। सेम वे गाइस जैसे ही अभी transformer का जो लोड है वो डाउन हो गया या तो फिर समर विंटर आ गया है तो उस टाइम पे भी एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर भी कम हो गया, तो उसकी वजह से क्या होगा कि ऑयल का टेम्परेचर भी डाउन होगा। तो जैसे ही ऑयल का टेम्परेचर भी डाउन होगा तो transformer का जो ऑयल का लेवल है वो भी थोड़ा डाउन होगा, क्योंकि ऑयल जो है वो कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो ये जो ऑयल का लेवल जो है, फॉर एग्जाम्पल अभी सपोज आप समझिए कि हमने पहले transformer का जो टेम्परेचर था वो ज़्यादा था तो ऑयल एक्सपांड था। अब क्या होगा कि वो टेम्परेचर, ऑयल का टेम्परेचर डाउन होने की वजह से वापस जो transformer का ऑयल है वो डाउन आ जाएगा, और ये जैसे ही डाउन आ जाएगा कुछ यहाँ तक या मतलब कुछ एक लेवल तक आ जाएगा और एयर जो है वो वापस अंदर आ जाएगा। तो ये ब्रीदर से बाहर की एटमॉस्फेरिक एयर जो है वो वापस अंदर आएगी और जो टेम्परेचर है transformer का जो ऑयल है उसका लेवल डाउन होगा। तो गाइस काफ़ी बार आप लोगों ने भी मार्क किया होगा कि जो ऑयल जो है transformer में जो conservator जो रहता है उसका एमओजी का जो टेम्परेचर है वो समर कंडीशन जो रहता है पीक टाइम पे उसमें जो लेवल जो है आपने भरा है उससे ज़्यादा भी काफ़ी बार दिखाता है। और विंटर कंडीशन में क्योंकि ठंड की वजह से बाहर का एटमॉस्फेयर कम हो गया है, उसका टेम्परेचर एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर डाउन हो गया है, तो ऑयल का टेम्परेचर भी डाउन होने की वजह से ये जो आपका एमओजी है वो थोड़ा डाउन भी दिखाएगा। तो ऐसा आपने मार्क भी किया होगा, तो ये यही रीज़न की वजह से होता है। तो आई होप आप समझ गए कि transformer पे जो transformer का जो टेम्परेचर है, ऑयल का जो टेम्परेचर है वो अप और डाउन होने का जो होने की वजह से क्या होगा कि वो जो ऑयल है वो एक्सपांड होता है और कॉन्ट्रैक्ट होता है। तो एक्सपांड और कॉन्ट्रैक्ट होता है तो उसको एक स्पेस चाहिए कि भाई वो एक्सपांड और कॉन्ट्रैक्ट होने के लिए थोड़ा स्पेस चाहिए, अगर वो स्पेस नहीं है तो उसका टैंक जो है वो फट सकता है। तो वो जो स्पेस जो प्रोवाइड करने का काम है वो conservator करती है। अब पहले के टाइम पे क्या था कि conservator ऐसा आता था कि सिंपल डायरेक्टली जो बाहर से जो एटमॉस्फेरिक एयर इन और आउट होती है ड्यूरिंग एक्सपांड और कॉन्ट्रैक्ट के टाइम, तो क्या होगा कि वो डायरेक्टली ब्रीदर ब्रीदर थ्रू आती है और ब्रीदर में सिलिका जेल रहता है। तो क्या है कि काफ़ी बार क्या हुआ है कि आपने सिलिका जेल चेंज नहीं किया है या तो फिर सिलिका जेल खराब आ गया है, तो क्या है कि बाहर का मॉइस्चर वाला जो एटमॉस्फेयर है वो भी अंदर आ सकता है, मॉइस्चर की एयर जो है वो अंदर आ सकती है और ये transformer का जो ऑयल है उसको उसकी लाइफ को डिटोरिएट कर सकती है। उसका बाद में आप टेस्टिंग करोगे तो over over long period of time ये जो transformer का ऑयल है वो खराब होने की पॉसिबिलिटी रहती है। तो फिर अभी के टाइम पे क्या कर दिया है कि अभी के टाइम पे आप देखोगे तो हर जगह पे ये Aircel टाइप के transformer आते हैं। फॉर एग्जांपल आप जैसे यहाँ पे देख रहे हो कि ये जो है वो Aircel है, मतलब कि ये एक ये रबर का बेलो है। अब ये रबर का बेलो को क्या कर दिया कि इसे transformer के जो टैंक जो है, conservator जो टैंक है उसके अंदर ऐसे डाल देते हैं। तो क्या है कि यहाँ पे नीचे की साइड जो जो है वहाँ पे ऑयल रहेगा और जो एयर जो एटमॉस्फेरिक एयर जो ब्रीदर में से इन और आउट होती है वो ये बीलो में होगी, क्योंकि ब्रीदर का कनेक्शन डायरेक्टली यहाँ से दे दिया है। तो अब जैसे ही टेम्परेचर राइज होगा transformer का, ऑयल का टेम्परेचर राइज होगा, तो क्या होगा कि इसे टेम्परेचर ऑयल जो है वो ये बेलो को पुश करेगा और इसके अंदर की जो एयर है वो डायरेक्टली बाहर एटमॉस्फेयर में चली जाएगी। और जैसे ही transformer के ऑयल का टेम्परेचर है वो डाउन होगा तो क्या होगा कि बाहर की एयर जो है वो डायरेक्टली अंदर आएगी, बट ये बेलो के अंदर ही रहेगी, रबर के बेलो के अंदर। तो ये एयर इसके अंदर ही रहेगी, वो डायरेक्टली ऑयल के साथ कॉन्टेक्ट में नहीं आएगी। और जैसे ही डायरेक्ट ऑयल के साथ कॉन्टेक्ट में नहीं आएगी तो गाइस क्या है कि अगर ये एयर कैसी भी होगी, चाहे इसमें मॉइस्चर हो, डस्ट हो, वो अब हमारे जो transformer ऑयल है उस पर कुछ इम्पैक्ट नहीं करेगा और हमारे transformer की ऑयल की जो लाइफ है वो एज वेल एज transformer की लाइफ है वो आप एक्सटेंड कर सकते हो। तो इसी रीज़न की वजह से जो ये Aircel टाइप transformer जो है, Aircel टाइप conservator है, वो इंट्रोड्यूस किया गया है। अब गाइस नेक्स्ट अभी बात करते हैं कि एक्चुअली में कैसे Aircel टाइप conservator दिखता है। तो जैसे आप ये फोटो देख रहे हो, एक्चुअली में इस टाइप का कुछ दिखता है। ये जो है वो conservator tank जो है उसका साइड व्यू है। इसमें क्या है इसकी ये जो नीचे वाला पार्ट है पूरा, ये नीचे वाला पार्ट है उतने में ऑयल रहता है, और ये जो पूरा है वो रबर का बेलो है जिसमें एयर इन आउट होके इसके अंदर स्टोर होता है। तो कुछ इस टाइप का conservator tank जो है वो air cell conservator tank जो है वो दिखता है। और ये जो Aircel जो है इसको यहाँ ऊपर क्लैंप रहते हैं, उससे हैंग किया रहता है। तो जो ब्रीथर का कनेक्शन जो है वो जैसे मैंने अभी आपको आगे ये इस फोटो में दिखाया, यहाँ पे ऊपर जैसे आप यहाँ पे देख रहे हो, वैसे यहाँ पे ये Aircel का जो ब्रीथर का पाइप जो है यहाँ कनेक्ट हो जाता है। तो एयर इन और आउट सिर्फ ये बेलो के अंदर ही होती रहती है। तो I hope इसकी आपको ये वीडियो अच्छा लगा और जिसको क्वेरी था कि एक्चुअली में Aircel टाइप conservator क्यों लगाते हैं और उसका पर्पस क्या है, क्योंकि काफ़ी बार इंटरव्यू में भी ये क्वेश्चन पूछा जाता है, तो I hope कि आपको ये क्लियर हो गया होगा। Thank you guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, और अभी तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके हर एक डाउट हम सोल्व करेंगे। Thank you guys.